Hello guys, good morning. kaise ho aap sab? I hope आप सब अच्छे होंगे। और ये थर्सडे का ब्लॉग है और मैं यहाँ पे बनाने लगी हूँ आलू की सब्ज़ी, बॉयल आलू की सब्ज़ी। ये मैंने पहले ही बॉईल करके एक दिन पहले ही ओवरनाइट मैंने फ्रिज में रख दिया था। मैंने आपको पहले ही बताया था कि थोड़ी बहुत चीज़ें मैं तैयारी करके रखती हूँ नेक्स्ट डे नेक्स्ट डे जो मुझे प्रिपेयर करना है। तो यहाँ पे आलूओं को मैं अच्छे से कट करके ले रही हूँ और ये बहुत सूखी सब्ज़ी मैं आज आपको बताने वाली हूँ। बहुत से लोग ऐसे बनाते भी होंगे और बहुत से लोगों को पता भी नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने आलूओं को कट कर लिया है और डाइस में ही कट करना है। और अभी इस आलूओं में सारे मसाले मैं डाल दूँगी, जैसे नमक, हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर, फिर अनियन पाउडर, गार्लिक पाउडर, क्योंकि ये सारी जो ट्रैवल में ले जाने वाली सब्ज़ी वैसी सब्ज़ी है। और नॉर्मली जो रेगुलर हम बनाते हैं सब टमाटर अनियन डाल के वैसा नहीं है, इसीलिए मैं पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पे फिर कसूरी मेथी, जिंजर पाउडर, सौंफ पाउडर और चाट मसाला इतना डाल के मैं मिक्स कर दूँगी और थोड़ा सा गरम मसाला, ये सब डाल के आपको मिक्स करके कम से कम दो से ढाई घंटा आप रख दें, या मॉर्निंग में अगर ये बना रहे तो प्रिपरेशन जल्दी करके रख दें। आलूओं में ना एक अच्छी सी कोटिंग हो जाती है जब इसको फ्राई करते हो तो। तो ये तो हो गया है, इसको मैं रख दूँगी साइड में। और मैं आज अजवाइन वाली पूरी बनाने वाली हूँ जो काफ़ी लोग बनाते हैं और ये काफ़ी हेल्दी है। और मेरा मल्टीग्रेन आटा है, जैसे जवारी और गेहूँ मिक्स है। मैं बाजरी साइड में रखती हूँ क्योंकि बाजरी से थोड़ा कालापन दिखता है इसके वजह से। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है आटा, उसमें नमक, हल्दी और थोड़ी सी अजवाइन डालूँगी और मोइन के लिए मैं दो चम्मच होममेड घी डालूँगी। आप ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन जब बोलते हैं ना पूरी वगैरह बनाए तो अगर बच्चे खा रहे हैं, अगर ज़्यादा हेल्दी बनाना है तो आप घी डाल दीजिए। तो उसके बाद से इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और एकदम मतलब जैसे ना पूड़ी का आटा कैसे कड़क लगाते हैं वैसा आटा आपको लगाना है। और इस डो को ज़्यादा मतलब मल, मलना नहीं है, मसलना नहीं है, सिर्फ नीट करके अच्छे से मिक्स करके अच्छे से और आपको रख देना है। फ्रिज में रखो चाहे आप बाहर रखो, बाहर रखोगे तो थोड़ा सॉगी हो जाएगा, इससे बेटर है आप फ्रिज में रख दीजिए ताकि वो अच्छे से मिल जाए। क्योंकि जब आप पूरी बनाने के लिए लोगे तो और एक बार नीट कर दोगे तो आटा काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है, ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है, दो मिनट लगता है सब काम के लिए। तो यहाँ पे अच्छे से करके हो गया है, इसे मैं साइड में रख दूँगी। और अभी बाकी है किचन की क्लीनिंग, क्योंकि अभी सब मैंने किया है पसारा, तो इसे करना है साफ़। तो ये तो कोई नहीं करने वाला है, तो मुझे ही करना है। इस समय तो मेरी हालत एकदम बहुत ज़्यादा ख़राब है, क्योंकि मेरे को दो चैनल का काम करना है। अभी तीसरा चैनल ओपन कर रही हूँ स्किन और मेकअप के लिए, तो उस पर भी वर्क कर रही हूँ थोड़ा बहुत। और उसके बाद से चल रहा है अभी सब टेंशन टेंशन वाला, लास्ट में आपको पता चलेगा क्या टेंशन है। तो वीडियो को पूरा देखना। और लास्ट में मैंने क्रंच किया है स्लेट बार के, तो वो भी देख लेना, उसे भी एंजॉय करना। तो यहाँ पे किचन प्लेटफॉर्म साफ़ कर लिया है मैंने, ज़्यादा गंदा नहीं था, वो मैंने आटा वगैरह लगाया था वही सब गिरा था, क्योंकि मेरा प्लेटफॉर्म हमेशा मैं क्लीन ही रखती हूँ। जब भी मैं वर्क काम करती हूँ तो तुरंत ही मैं ऑन the spot clean कर देती हूँ, मैं टाइम नहीं देती, मैं फटाफट कर लेती हूँ। बहुत से लोगों को ऐसे हैबिट होगी कि जो ऑन the spot सब करते हैं और फटाफट घर बर्तन वगैरह धो के साथ में ही सब ख़त्म कर देते हैं काम, क्योंकि अभी मेड की आदत तो सबको छूट गई होगी। पहले एक दिन मेड नहीं आती थी तो हमें तकलीफ़ होती थी कि क्यों नहीं आए, क्यों नहीं आए, बट अभी हैबिट हो गई है और काम भी अभी बर्डन नहीं लगता, फटाफट सब हो जाता है। ऐसा लगता है ये तो हम कर सकते हैं, ऐसा हो गया है सबके लिए, मेरे लिए नहीं है, सबके लिए ऐसा ही हो गया है। तो यहाँ पे सारे बर्तन क्लीन करके, और आज मैंने दो दिन का कपड़ा एक साथ धोया है तो वो भी डालना है, तो आज मैं वो भी आपको दिखाऊंगी। आज मैं दोनों गैलरी में डालने वाली हूँ कपड़े, तो इसके लिए तो चलिए मिलती हूँ कपड़ा वगैरह डालने के बाद किचन में वापस से।
और यहाँ पे फाइनली काम ख़त्म करके हो गया है तो यहाँ पे मैं बनाने लगी हूँ सब्ज़ी जो मसाले लगा के रखे थे। तो इसको ना आप सरसों के तेल में बनाएँगे ना तो इसका टेस्ट है ना पूरियों के साथ बहुत ही अच्छा आता है। जैसे आप बाहर कभी ट्रैवल वगैरह में कभी खाया होगा आपने तो टेस्ट एकदम ना बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। मैं उसको शब्दों में भी बयान नहीं कर सकती, इतना अच्छा टेस्ट होता है। तो यहाँ पे मैं तड़के में कुछ बड़ी मतलब बड़ी सौंफ, जीरा और खड़ा धनिया मैं डाल रही हूँ। इससे ज़्यादा ना अजवाइन वगैरह मैं कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। थोड़ा सा कड़ी पत्ता और हरी मिर्ची डालूँगी और इसे अच्छे से मतलब पूरा नहीं जलाना है, थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तो जो मसाले हमने लगा के रखे हैं पटेटो को, वो हमें डाल देने हैं। इसमें दो मैंने हरी मिर्ची ली है, मेरी हरी मिर्ची तीखी वाली है तो मैंने सिर्फ़ दो डाली है। अगर आपकी तीखी वाली नहीं है तो आप चार पांच भी डाल सकते हो। और यहाँ पे मैंने बटाटा डाल दिया है और बटाटे को हाई फ्लेम पे आपको भुनना है और कवर नहीं करना है। अगर कवर करोगे तो थोड़ा पानी रिलीज़ होगा, इससे अच्छा आपको कवर नहीं करना है। और इसमें हमने जिंजर का पाउडर डाला है, गार्लिक पाउडर डाला है, अनियन पाउडर डाला है। जो पाउडर का फ्लेवर होता है ना वो थोड़ा अलग ही होता है और इसको ना आपको नीचे से थोड़ा लगने देना है कढ़ाई के अंदर। हो सके तो इसे आप लोखंड की कढ़ाई में या तो अपना जो नॉन स्टिक पैन रहता है उसमें बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा वो बनता है। और इस आलूओं को तोड़ना नहीं है, ऐसे ही आपको 10 से 15 मिनट भूनना है चला चला के और एकदम क्रिस्पी करना है। क्रिस्पी हो जाएगा तो आपको कढ़ाई से निकाल देना है, क्योंकि लोखंड की कढ़ाई में अगर आप कोई सब्ज़ी रखोगे ना तो थोड़े टाइम तक तो अच्छा रहता है, लेकिन साइड साइड से ना वो गंज छोड़ने लगता है। तो इसके वजह से मेरी ये कढ़ाई में ऐसा कुछ होता नहीं है, बट तो भी क्यों रिस्क लेना ना, इतने अच्छे से सब चीज़ें बनाते। और लोखंड की कढ़ाई में जो खाना वगैरह बनता है काफ़ी हेल्दी होता है। और यहाँ पे मैंने हरा धनिया डाल दिया और देख सकते हो कितना फ्रेश है। ये वही हरा धनिया है जो मेरे वीडियो फॉलो कर रहे हैं। लास्ट टाइम मैं नीचे गई थी तो मैं लेके आई थी बहुत सारे, और मैं इसको आपको क्लोजअप से दिखाती हूँ इसका लुक कैसा दिख रहा है। बहुत ही टेस्टी बना था और बहुत ही आप नॉर्मली इसमें ऐसे ही खा सकते हो। देख सकते हो कितनी अच्छी बनी थी। और इसके बाद से मैं तलूँगी पूरियाँ अजवाइन वाली, क्योंकि अभी सब हो गया है सबका खाने का टाइम। और यहाँ पे मैं पूरियाँ तल के निकाल रही हूँ, फिर मेरा लंच प्लेट भी दिखाऊँगी, फिर आपको मैं बाद में मिलती हूँ आराम से।
और यहाँ पे मेरी प्लेट लग चुकी है, आप देख सकते हो कितना यमी लग रहा है। तो चलिए मैं इसे एंजॉय करती हूँ, मिलती हूँ बाद में। hello guys, काफ़ी टाइम बाद सब काम निपटने के बाद आज बहुत काम था और फिर मैं आई हूँ अभी कैमरे के सामने। दोपहर में भी सिर्फ मैंने अपना लंच दिखाया था आपको और क्या बोलूँ, मूड कुछ ठीक नहीं है। और आपको एक न्यूज़ देना था कि प्लीज़ गाइस इस समय जो गोल्ड पहन रहे हैं प्लीज़ अपने गोल्ड को साइड में रख दें, क्योंकि आजकल का जनरेशन ठीक नहीं है। क्योंकि कल हमारे साथ एक ट्रेजेडी हो गया है मेरे हस्बैंड के साथ। उनकी चैन बाइक से बैठे थे और खींच के लेके चले गए, डेढ़ लाख की चैन थी। बहुत ही बड़ा हादसा हुआ है हमारे साथ, तो इसके लिए मूड भी कुछ ठीक नहीं था। और क्या बोलूँ अभी, कुछ बोलने जैसा है ही नहीं। थोड़ा इसको नीचे करती हूँ। तो यही सब चल रहा है अभी, इतना नुकसान हो गया है, इसीलिए सुबह से मैं कैमरे के सामने भी नहीं आई। और इस समय क्या हो रहा है मालूम है कि अभी लोगों के पास कमाने का ज़रिया वगैरह कुछ नहीं है, तो लूटपाट सब चल रहा है, यही सब हो रहा है और कुछ नहीं। चलो चाहे जो गया सो गया, इंसान की जान तो वो बच गई, क्योंकि सबसे बड़ी बात तो वही होती है ना। तो क्या बोलूँ अभी, कुछ बोलने जैसा नहीं है। और कल वाली ब्लॉग देखी कि नहीं आपने? काफ़ी लेट मैंने पोस्ट की, क्योंकि नेट का प्रॉब्लम हो रहा है बारिश की वजह से। और रेसिपी कैसी लगी बिरयानी की, और क्या बिरयानी की रेसिपी थी और आलू आज, हाँ बिरयानी की रेसिपी थी उसके अंदर। मैं ही वीडियो पोस्ट करती हूँ और भूल जाती हूँ, ध्यान में ही नहीं रहता है, तो इसके लिए तो क्या बोलेंगे, मूड अभी कुछ ठीक नहीं है। और आज मैंने लिया है ये और ये, लेकिन प्लीज़ इस समय आप लोग केयरफुल रहें, केयरफुल रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। कुछ नहीं बोल सकते आजकल के जनरेशन में। चलो मैं इसे खाती हूँ। सुबह से मेरा, सुबह से क्या कल से ही ऐसे ही दिमाग, वेनसडे को हुआ था ये ट्रेजेडी, ट्रेजेडी बोलेंगे क्या बोलेंगे अब तो। ऊपर वाला मालिक, ऊपर वाला अपने साथ नहीं है, ऐसा हाल है। ये देखिए इसमें मैंने नंबर लिखा हुआ है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
शक्ल पे बारह बजी हुई है। ज़ाहिर सी बात बजेगी ना। भले हम लोग सामने शो नहीं करते किसी के, लेकिन होगा ना, दस रुपये तो दस रुपये, डेढ़ लाख कुछ होता है। ये ना इसकी इतनी सोंधी सोंधी खुशबू आ रही है ना, जैसे बारिश हो रहा है ना, और मिट्टी से कैसी खुशबू आती है वैसे। हाँ मुझे कल वाले मैसेज कल वाले वीडियो पे एक मैसेज आया था कि किसी ने ऑनलाइन नाकोमाट मंगाया था, बोल रहे सॉल्टी टेस्ट है बट नाकोमाट का सॉल्टी टेस्ट नहीं होता स्मोकी फ्लेवर होता है। जैसे अगर आप मिट्टी पे पानी डालो और कैसी स्मेल आती है सेम वैसा टेस्ट रहता है, उसका भी और इसका भी। ये स्मोकी नहीं है, वो स्मोकी लगता है। और किसी ने बोला था जब आपके पास ही स्टॉक नहीं है तो आप सेल कैसे करते हो? तो डियर मैं बताना चाहती हूँ मैसेज तो मैंने उनको किया रिप्लाई किया है कि हम डायरेक्ट सेलर से, जो मेन रहते हैं होलसेलर से, आपका वहाँ पे एड्रेस देते हैं, वो वहीं से सब सेल का आपको भेज देते हैं। हमको कुछ करने की ज़रूरत नहीं रहती है, हम डायरेक्ट उनका नंबर आपको नहीं दे सकते। ये सारा जो भी डिटेल है मैं आपको दे रही हूँ, और कोई नहीं देगा आपको। और मेकअप और स्किन केयर के जो चैनल है, मैं अभी एक दो दिन में आपको उसकी लिंक दे दूँगी तो प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। क्योंकि मेरे लिए एक ही चैनल पे सब चीज़ लाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है और वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जा रही है और मेरे को सबको देख के चलना है तो इसके लिए क्या फ़र्क पड़ता है? आप दूसरा चैनल सब्सक्राइब कर लो, उसमें आपको मेकअप का और जो स्किन केयर है उसमें पूरा मिलेगा। तो उसमें डे बाय डे आपको मिलता जाएगा। इसमें मुझे सोचना पड़ता है, इसके लिए मुझे सोचना पड़ता है। स्पेशली चैनल रहेगा तो मैं उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना सकती हूँ। जो दूसरा जो मेरा ईटिंग चैनल है उसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है, वो बाकी लोगों को शो नहीं हो रहा है, एज रजिस्टर कुछ हो गया है, तो उसका जब मैं पूरा कंप्लीट कर लूँगी प्रोसेस तब उस पर वीडियो अपलोड होगा। इस अदरवाइज़ नहीं होगा, क्योंकि अपलोड करके कुछ फ़ायदा नहीं है, कोई सब्सक्राइब नहीं कर पाएगा, कोई कमेंट नहीं कर पाएगा। और 18 प्लस ऊपर रखा है मैंने, तो वो सब बंद करना है मुझे, क्योंकि किसी 18 प्लस तो छोड़ो, मुझे खुद को शो नहीं हो रहा है मेरे दूसरे ये वाले चैनल पे, उसको मैं ओपन कर रही हूँ तो। तो इसके लिए सारा प्रॉब्लम है, वो जब क्लियर हो जाएगा तो वहाँ पे वीडियो डे बाय डे आएगी। और जो नया चैनल मैंने बोला है उसका लिंक मैं दो दिन में आपको प्रोवाइड कर दूँगी।
अच्छा तो लग रहा है खाने के लिए, लेकिन दिमाग में बहुत बड़ा टेंशन चल रहा है। क्या करें? जो होना था हो गया, अभी कुछ नहीं कर सकते। और कैसी लगी आलू की सब्ज़ी अजवाइन की पूरी के साथ? आप वो ट्रैवल वगैरह में ले जा सकते हो, बट ट्रैवल में ले जाने के समय आपको उसमें थोड़ा सा जैसे दो चुटकी जितना जो नींबू का सत रहता है, उसमें डाल के फिर आप उसको पका ले तो काफ़ी शेल्फ लाइफ उसकी बढ़ जाती है। जो स्टेशन वगैरह पे और आपको जो समोसा और जो उसके अंदर रहता है, उसके अंदर भी टाट्रिक वगैरह वो लोग डाल के ही रखते हैं, ताकि वो काफ़ी लॉन्ग टाइम चल सके। अगर आपको ट्रैवल में लेके जाना है तो आप उसको टाट्रिक डाल के पका के और आप पैक करोगे तो काफ़ी टाइम तक वो ख़राब नहीं होगा। एक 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 रेसिपी आपको दे रही हूँ और मैं, मैंने सोचा है कि चौदह से पंद्रह मिनट की वीडियो रहेगी, उससे ज़्यादा नहीं रहेगी और उसमें सिर्फ़ एक रेसिपी जाएगी। अभी फ़िलहाल मैं आपको दो दो रेसिपी दे रही थी। आपको मैं एक टाइम पे एक वीडियो में एक ही रेसिपी दूँगी और जो मेरा डेली रूटीन है वो दिखाऊँगी। और मेकअप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, मैं उसका लिंक जल्दी ही देने वाली हूँ। और ईटिंग चैनल पे प्रॉब्लम है, इसके लिए उस पर वीडियो नहीं जा रही है, क्योंकि मुझे पोस्ट करके कुछ फ़ायदा नहीं है उस पर जब कोई मेरा चैनल ही सब्सक्राइब नहीं कर पाएगा तो फिर मेरा फ़ायदा क्या है काम करके? तो इसके लिए। तो कैसी लगी वीडियो? प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना। और जो न्यूज़ मैंने आपको दिया है, उस पर भी थोड़ा आप सोचिए। आपने गोल्ड पहना है तो उसे प्लीज़ निकाल दीजिए। क्योंकि इस समय लोगों के लिए थोड़ा सा बीच में टिकटॉक पे बहुत सारे दिखा रहे थे कि वो पॉकेट मार रहे मार रहे, बीच में तो ये सब बहुत कुछ हो गया था। लेकिन अब हमारे साथ ही हो गया तो अभी क्या बोल सकते, कुछ नहीं कर सकते। बोलने तक ही मुझे न्यूज़ देना था, बस इतना ही। हर चीज़ मैं आपको बताऊँ क्योंकि आप मेरी एक फैमिली बन गए हो, इसके वजह से हर चीज़ न्यूज़ देती हूँ आपको। और मेरी शक्ल से आपको लग रहा होगा कि नहीं भुला सकते ना, कुछ अगर थोड़ा अमाउंट रहता तो समझ में आता, बहुत बड़ा अमाउंट है, बहुत बड़ा ज़्यादा।
इसके वजह से। तो मैं तो बोलना नहीं चाहती थी कैमरे के सामने, लेकिन चेहरे पे बारह बजे तो आप लोग पूछोगे कि क्या हो गया। तो इसके लिए मैंने पहले ही बता दिया। तो प्लीज़ केयरफुल रहें और ज़्यादा अपने साथ कुछ कैरी ना करें अगर बाहर जा रहे तो क्योंकि इस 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 टाइम लॉकडाउन की वजह से बहुत लोगों का काम नहीं है तो इसके वजह से लूटपाट चल रही है, उनका भी तो घर चलाना है। हो सकता है कोई बदमाशियाँ भी कर रहे हो और ये बदमाशी का ही है हाथ तो इसके वजह से। तो केयरफुल रहें, सुरक्षित रहें और अपने अपने घर में रहें, जो चीज़ की ज़रूरत है, सिर्फ़ कोई एक परसेंट ऐसा नीड परसेंट आप उतरो और कोई भी एक परसेंट आप उतरो, सामान लेके आ जाओ, फिर आप अपने घर में रहो आराम से। क्या ज़रूरत है अभी? थोड़े दिन की बात है, फिर वापस वैक्सीनेशन निकल जाएगा तो सब वापस ज़िंदगी वैसे ही चलने वाली है। हो सकता है थोड़ा स्टेबल होने को टाइम लगेगा और अब काफ़ी टाइम लगेगा क्योंकि जिस तरह भागती दौड़ती ज़िंदगी थी पहले की अपनी, उस समय ये सब नहीं है। नहीं बोले तो उसमें से टेन परसेंट भी नहीं है अभी तक। तो वो सब ठीक होने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो थोड़ा सा हम लोग, आप लोग एडजस्ट करके चलें। अब इतना बड़ा लॉस हो चुका है तो इसके लिए तो अभी सोच ही सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। तो कैसी लगी वीडियो और कैसी लगी रेसिपी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। और जो मेरा दूसरा चैनल है, मैं उस पर वर्क कर रही हूँ। दो दिन में सिर्फ़ मैं लिंक आपको प्रोवाइड कर दूँगी और उस पर वीडियो अपलोड कर दूँगी मेकअप की और स्किन केयर की। और क्योंकि मेरे पास बहुत सारे हैं मेकअप के और इसी जो चैनल पे बहुत सारे मेकअप की वीडियो जो आपको शो नहीं होती है, बहुत पहले पहले की है। तो इसकी वजह से। तो अभी रक्षाबंधन का मेकअप एक मैं लाने वाली हूँ तो वो मेरे न्यू चैनल पे जाएगा तो उसको भी सब्सक्राइब कर लेना, उसका लिंक मैं दो दिन बाद दूँगी, ठीक है? तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye take care love you all और सेफ़ रहे, सुरक्षित रहें।